आज मैं आप लोगों के सामने जो मूवी लेकर आई हूँ, इस मूवी के अंदर हम एक ही टाइम पर दो दो यूनिवर्स के अंदर ट्रैवल कर सकते हैं। यानी कि ऐसी प्राचीन सभ्यता लोगों ने बनाई थी जिसके अंदर आप अपनी दुनिया में तो रह सकते हैं, साथ ही साथ आप दूसरे यूनिवर्स में भी ट्रैवल कर सकते हैं। और यह सब कुछ हो सकता था एक स्काई टावर से। यह मूवी एक साइंस फैंटेसी एक्शन मूवी है। इस मूवी में आपको एडवेंचर के साथ में एक्शन भी फुल ऑन बोनस के साथ में मिलेगा। तो चलिए मैं आपको ले चलती हूँ इसी मॉन्स्टर्स की दुनिया में। कहानी की शुरुआत में हमें एक बहुत ही बड़ा सा जहाज दिखाया जाता है, लेकिन यह जहाज पानी पर नहीं चल रहा था, रॉयल की जांच रेगिस्तान में चल रहा था। यह दुनिया हमारी दुनिया नहीं थी, यह दुनिया एक दूसरी दुनिया थी जहाँ के लोग भी अलग थे, कल्चर भी अलग था और साथ ही साथ वहाँ पर मॉन्स्टर्स भी रहा करते थे। और पुष्प जयपुर रेगिस्तान में दौड़ रही थी। उन सबका एंटी था कि वह सामने दिख रहा है, इसका टावर पर जा सके, उसके मेन दरवाजे को बंद कर दे ताकि वहाँ पर रहने वाले मॉन्स्टर दूसरी दुनिया में ना जा सके और वहाँ के इंसान हमारी दुनिया में ना आ सके। वे शिप में बैठे सभी वॉरियर्स आपस में एक दूसरे से कन्वर्सेशन भी कर रहे थे कि तभी वहाँ पर सब सीरियल मॉन्स्टर उन लोगों पर हमला कर देता है। ये मॉन्स्टर रहता है जमीन के अंदर, सभी वॉरियर्स को उसे लड़ना मालूम था, इसीलिए वे अपनी शिप को कैसे तैसे करके उस रेगिस्तान में आगे बढ़ाए जा रहे थे। लेकिन उस मास्टर का हमला इतना जोरदार था कि उसमें से निकलकर एक बार यह वही रेगिस्तान में गिर जाता है और बाकी के लोग शिप में सवार होकर आगे निकल जाते हैं। अब कहानी पहुंच जाती है हमारी दुनिया में तुम्हारी की प्रेजेंट टाइम के अंदर। यहाँ पर सोल्जर्स की टीम अपनी जीप में बैठे रेगिस्तान का दौरा करने के लिए निकली थी। उनके साथ इनके पहले वाली टीम अल्फा और वो भी साथ में ही थी। ये टीम चाह रही थी कि अल्फा थे और इन्हें बुरा वोटिव आगे निकल चुकी थी, लेकिन और ब्रावो टीम के जिप्सियों का कहीं भी दूर दूर तक कोई निशान नहीं था, इसीलिए वह लोग उन्हें आगे की तरफ ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। जब उस रास्ते में जा रहे थे तो वह अपने राइट और लेफ्ट के अंदर बड़े बड़े पत्थर देखते हैं। उन पत्थरों पर कुछ लिखा हुआ था और यह लिखा हुआ था कोई बहुत पुरानी शैली के अंदर मामलों के इसके ऊपर आपको कुछ वार्निंग साइंस लिखे थे या फिर ऐसा रास्ता कि जो आपको दूसरी दुनिया में ले जाएगा। और अब वह देखते हैं कि उनके सामने एक बहुत ही बड़ा तूफान आने लगता है। तब इंजीनियर के सारे के सारे सोल्जर्स को लीड कर रही थी लेडी सोल्जर। वो लेडीज गुर्जर होने के बावजूद भी काफी स्ट्रॉन्ग और इंटेलिजेंट थी, इसीलिए वह सोल्जर्स में है। सभी को पता चल चुका था कि यह जो आने वाला तूफान है, चंद्र हमें कुछ भी हो सकता है, इसीलिए सब एक बार अपनी अपनी फैमिली को याद करते हैं। उसमें से एक सोच अपने गले में पहनने वाला पेंडल अपने पैर में पहन लेता है और कहता है कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो शायद इस जूते से मुझे पहचाना जा सकता है। ब्रिटिश सोल्जर उन सबको यह ऑफर देती है कि हमें आगे नहीं जाना चाहिए, बल्कि हम यहीं से ही अपना रास्ता मोड़ लेना चाहिए। रास्ता मोड़ने पर और तेज गाड़ी चलाने की पशु व तूफान इन जिप्सियों को अपने अंदर खींच लेता है। काफी मशक्कत करने के बाद में यह तूफान इन्हें बहुत ही बुरी तरीके से घायल करके ही रेगिस्तान में गिरा देता है। और अभी रेगिस्तान कोई आम रेगिस्तान नहीं था, बल्कि यह लोग पहुंच चुके थे दूसरी दुनिया के अंदर, यानी कि वह जो तूफान आया था वह दूसरी दुनिया में जाने का रास्ता था और सभी लोग अब इस रास्ते में फंस चुके थे। हालांकि इस टाइम तक अभी पूरी की पूरी टीम जिंदा थी, एक भी मेंबर मरा नहीं था। उन्हें दूर दूर तक कहीं आने जाने का रास्ता नहीं दिख रहा था, इसलिए लेडीज उसमें से एक सोल्जर को कहती है कि तुम रेत लिए चॉकलेट आगे का रास्ता देखो। जब सोल्जर ऊपर टीले पर पहुंचता है तो वह सभी को बुलाता है और कहता है कि आप सबको यह देखना चाहिए। सभी को वहाँ पर अपनी ब्रावो टीम दिखती है। जब सब जने जाकर उन टिप्सी के पास में पहुँचते हैं तब वह देखते हैं कि जिप्सी के अंदर बैठ सारी की सारी सोल्जर्स जल की राख हो चुके हैं।
और सबसे इंटरेस्टिंग चीज यह थी कि वहाँ पर किसी भी लड़ाई झगड़े का कोई निशान नहीं था, अपना ही हाथापाई का निशान था, ना ही अगर किसी ने उन पर हमला किया था तो उसकी बॉडी थी, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ गोलियां चली थी। लेकिन यह गोलियां मिलाकर चली किस प्रति सभी जने इन बातों को बिल्कुल समझ नहीं पाते हैं कि आखिर उन सोल्जर्स का इतना बुरा हाल किसने किया होगा। अब जो टीम के लोग जिंदा बचे थे वह अपनी गाड़ियों को ठीक करके आगे निकलने की कोशिश करते हैं कि आखिर उन्हें रास्ता तो देखना ही था। इस समय वह मौर्य भी इन लोगों को देख लेता है जो कि उस जहाज में गिरा था। इस वायर का नाम का हंटर। अब जब सारे के सारे सोल्जर अपनी गाड़ियों में बैठकर आगे निकलने वाले होते हैं कि तभी वह चाहते हैं एक बहुत ही बड़ी स्केलेटन में वह सोचते हैं कि डायनासोर का स्केलेटन होगा, लेकिन यह स्केलेटन तो डायनासोर से भी बहुत ही ज्यादा बड़ा था कि तभी वहाँ पर वह गौरी अब उन स्केलेटन में एक निशान आ सकता है और उन लोगों को वार्निंग देता है कि यह जगह सुरक्षित नहीं है, तुम्हें यहाँ से निकलना पड़ेगा। और इस बात को लेडी सोल्जर समझ भी जाती है कि तभी वहाँ पर वह सबको यहाँ से निकलने कंस्ट्रक्शन देती है, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी। वही जानवर तो शुरुआत में था, यानी कि सबसे यंग जो कि रेगिस्तान के अंदर रहता है, वह निकल के बाहर आ जाता है सबके सामने और एक एक करके सबको मार गिराता है। वहाँ पर हंटर भी इन लोगों की हेल्प करता है, वह अपने तीर कमान से उस मॉन्स्टर पर निशान लगाता है ताकि वह एक बार के लिए डिस्ट्रिक्ट हो जाए और इन लोगों को बचने का मौका मिल जाए। अब बचे कुछ सोल्जर पहचानते हैं पहाड़ी की चट्टानों के बीच में जहाँ पर होने लगता है कि वह सिर्फ है, लेकिन यह इनकी बहुत बड़ी गलती थी। यह दुनिया हमारी दुनिया से बहुत ही अलग, और यहाँ पर आपको दिन में भी मॉन्स्टर्स मिलेंगे तो रात में भी मॉन्स्टर्स आपको यहाँ पर बचने का मौका नहीं देंगे। और यहाँ पर कुछ सोल्जर्स बैठे थे और बात कर ही रहे थे कि तभी वहाँ पर पहुंच जाता है नर्से। जब न सल्सो मॉनिटर था, वह एक स्पीशीज थी स्पाइडर की, यानी कि स्पाइडर और इससे भी भयानक चीजों से मिलकर बना था यह मॉन्स्टर, और वह एक ही बार के अंदर हमारी लेडी सोल्जर को उठा लेता है। इसी कारण वह बहुत पूरी तरीके से बेहोश हो जाती है। सभी के सभी सोल्जर उसके ऊपर अटैक करते हैं, यानी कि उसके ऊपर गोलियां बरसाना शुरू कर देते हैं, लेकिन वह मॉन्स्टर इतने इजीली खत्म नहीं होने वाले थे। बाकी के सोल्जर लेडी कैप्टन को मरा हुआ समझकर वहां से आगे निकल जाते हैं, लेकिन वहां पर आगे जाने के बाद में कोई भी नहीं बचता है। वह जो मॉन्स्टर थे वह उन्हें भी खत्म कर देते हैं। लेडी सोल्जर के ऊपर उस मॉन्स्टर का जो हमला हुआ था उसके कारण वह घायल हुई थी, मरी नहीं थी। इसी कारण थोड़े टाइम बाद के अंदर उसको होश आता है, लेकिन होश आने विवाद में भी उसके साथ अच्छा नहीं होता है। वापस से वह मॉन्स्टर उसके पास आ जाता है और उसे खा लेता है और वह से निकाल देता है अपने ही घर के अंदर, यानी कि उस मॉन्स्टर ने एक ऐसा घर बनाया था जहाँ पर लोगों को उदल उदल की वो रखता था। और साथ ही साथ उसके वहाँ पर बहुत सारे अंडे भी थे। इस टाइम पर भी लेडी सोल्जर की किस्मत अच्छी थी क्योंकि वह मरी नहीं थी। अब वह खुद को उस चिपचिपे से कवच में से बाहर निकलती है और देखती है कि उसके सारे के सारे दोस्त मरे हुए थे। तभी वहाँ पर उसको एक हैंडबैग मिलता है जिसके अंदर स्प्रे और लाइट थे। अब वह लाइट के सहारे से वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करती है कि तभी उसे उसका एक सोल्जर मिल जाता है। वह सॉल्व अब एक नॉर्मल सोल्जर नहीं था बल्कि उस पर बहनों का असर हो चुका था, इसी कारण उनका शरीर फटने लगा था, उसमें सिर्फ ये निकलने लगे थे और दूसरे दूसरे जानवर निकलने लगे थे। इसलिए वह सोल्जर अपने कैप्टन को कहता है कि आप यहाँ से जल्दी निकल जाओ। अब जब ऑफिस जाने की कोशिश करती है तो फिर से उसके साथ वही मॉन्स्टर आ जाता है। वह जैसे तैसे एक सुरंग में से ऊपर चढ़ने की कोशिश करती है जहाँ से उसे रोशनी दिखाई देती है। वह बहुत हद तक पहुँच भी जाती है लेकिन फिर से उसका पैर पकड़ लेता है।
वही मॉन्स्टर तभी उसके हाथ में रखी लाइट वही मॉन्स्टर के मुंह के अंदर डाल देती है और वह मास्टर वहां पर चलने लगता है और वह गुप्त सुरंग के रास्ते से ऊपर आ जाती है। जब वह ऊपर आती है तो देखती है कि वह मॉन्स्टर्स इस धूप में नहीं निकल सकते हैं, यानी कि यह जो मॉन्स्टर है सिर्फ और सिर्फ अंधेरे में ही रहते हैं और अंधेरे में बाहर निकलते हैं। इसीलिए अब वह एक जगह शांति से बैठ जाती है और समझती है कि आखिर वह कहाँ पहुँच गई है, क्योंकि अब वह सिर्फ और सिर्फ अकेली बची थी। कुछ ही देर के अंदर वह एकदम उचित चट्टान पर पहुँच जाती है और वहाँ पर रखे पत्थर को रेगिस्तान में फैक्ट्री है। तब उसे पता चलता है कि दिन के अंदर रेगिस्तान वाला मॉन्स्टर बाहर आ जाता है और अब वह खुद के निकलने के लिए रास्ता ढूंढती है। ऐसी तैसी करके वह चट्टानों के सहारे आगे बढ़ती है। अब अपना रास्ता देखे अपने की तरफ निकलने लगती है। अब वहाँ पर उसे वही शिप मिलता है जो कि एक टाइम में वॉरियर्स का शुरू हुआ करता था। वह शिप में जाकर देखती है, बहुत ही पूरी तरीके से सेट हो जाती है, क्योंकि एक दूसरे को भी यही सोच रहे थे कि नुकसान पहुंचा सकते हैं। वह लोग लड़ते लड़ते जाते हैं और रेगिस्तान के अंदर एक बार ऐसा होता है कि का पैर फिसल जाता है। मॉन्स्टर्स वाली सुरंग के अंदर वह जैसे होता है, तब वहाँ पर ले को लगता है कि हम एक दूसरे को मार देंगे तो हमारे साथ में क्या होगा, हम दोनों में से कोई भी नहीं बचेगा। तब वहाँ पर हंटर की जान बचा लेती है और उसे ऊपर खींच लेती है। हंटर हमारी दुनिया से नहीं था, इसी कारण उसे हमारी लैंग्वेज समझ नहीं आती है। तब लेडीज वाउचर उसे कम्युनिकेट करने की कोशिश करती है कि हम दोनों एक दूसरे को नहीं मारेंगे। यह बात हंटर भी समझ जाता है और अब यह दोनों एक टीम बन जाते हैं। यहाँ से निकलने के लिए हंटर उसे रेगिस्तान छोड़कर ले जाता है, जहाँ से आगे निकलते ही उनका सामना मॉन्स्टर से हो जाएगा। वह बताता है कि हमें इस सामने दूर वह इसका टावर पर जाना है और वहाँ जाने के बाद में हम अपने अपने घर जा सकते हैं। तब लेडी सोल्जर उसे बताती है कि वह आगे मेरी लिपस्टिक खड़ी है, अगर हम जिप्सी तक पहुंच गए तो वहां पर बहुत बड़े बड़े बम हैं, हम इससे इस मास्टर को खत्म कर सकते हैं। तब हंटर उसका मजाक उड़ाता है कि इन बॉम्ब से उन मॉन्स्टर्स के ऊपर कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। तब वह दोनों मिलकर एक प्लान बनाते हैं कि एक मॉन्स्टर को दूसरा मॉन्स्टर ही खत्म कर सकता है। तब वह बताता है कि जो मॉन्स्टर सुरंग के अंदर रहते हैं उनके पास में वेनम है, अगर हमें गहने मिल जाए तो हम इस रेगिस्तान पर रहने वाले मॉन्स्टर के ऊपर अटैक करेंगे वेलकम का, तो यह मॉन्स्टर मर जाएगा। अब वो लोग रात आने का इंतजार करते हैं। वहाँ पर लेडी सोल्जर खड़ी होती है उस रात वाले मॉन्स्टर को बुलाने के लिए। जैसे ही रात होती है और वह मॉन्स्टर अपने अपने सुरंगों में से निकल जाते क्वार्टर पीछे पीछे आने लगता है उस लेडी सोल्जर की कि तभी वहाँ पर जैसे ही वह आगे बढ़ने लगती है, ऑलरेडी हंटर ने वहाँ पर ट्रैफिक बिछा रखा था और वह मॉन्स्टर उस ट्रैप के अंदर फंस जाता है। देखते ही देखते दोनों के दोनों उस मॉन्स्टर पर अटैक कर देते हैं और उसे पूरी तरीके से आधा काट देते हैं। इसके साथ ही पुष्कर डांगी यानी कि जिसमें वेलकम था उसे भी अपने साथ ले जाते हैं। अब अगली सुबह उनका प्लान वहां से निकलने का था। हंटर वहां पर रात में उस व्यक्ति वाली डंक को पूरी तरीके से अलग करके अपने तीर कमान के ऊपर बांध लेता है। अब सुबह होने पर वह लोग निकल जाते हैं। सोल्जर अभी भी उस हंटर से लड़ने के लिए बिल्कुल परफेक्ट नहीं थी, इसी कारण तरफ सोल्जर को ट्रेनिंग देता है। वह से बड़े बड़े वेपन चलाने की ट्रेनिंग देता है जो कि उसकी शिप के अंदर रखी थी ताकि उन्हें आती जाती कोई प्रॉब्लम ना हो। और अब सोल्जर पूरी तरीके से तैयार थी उस मॉन्स्टर का सामना करने के लिए। वे लोग मॉन्स्टर का ध्यान भटकाते हैं ताकि दूसरी तरफ से शुभेश सके। दूसरी तरफ भागने पर जब मॉन्स्टर का ध्यान उन लोगों पर आ जाता है तो उन लोगों की प्लानिंग यही थी कि वह आने वाले तीर से उस मॉन्स्टर को मार गिराएंगे। और आप जब मानसून के सामने आ खड़ा होता है तो वहाँ पर हंटर वह थर्टी जला देता है उस मॉन्स्टर की आंख में, लेकिन वह मॉन्स्टर अभी भी नहीं मरता है, बल्कि उसकी की वह आंखें दुधली होती है। इसी बीच में 100 जब पहुंच जाती है अपने जिप्सी के पास में, वहां पर उसके पास में एक बड़ा सा हथियार रखा था और उसमें से वह बम शूट कर देती है उस मॉन्स्टर के ऊपर। इसे धीरे धीरे करके वह मॉन्स्टर अब थोड़ा बहुत घायल होना शुरू करता है। दूसरी तरफ हंटर अपनी एक बहुत ही शानदार तलवार लेकर उस मॉन्स्टर के ऊपर चढ़कर उसके सर में डालने वाला था। वह जब यह करने वाला था कि तभी मॉन्स्टर उसे गिरफ्तार देता है। इसी कारण हंटर बहुत दूर जा गिरता है और अब सोल्जर को यह काम करना था। अब सोल्जर चढ़ जाती है उस मॉन्स्टर के सर के ऊपर और अब देखते ही देखते सोल्जर उस मॉन्स्टर के सर में उस थल में आपको पूरी तरीके से दबा देती है और फाइनली वह मॉन्स्टर अब जाते खत्म होता है। तभी वह जाकर हंटर के पास पहुंचती है जो कि अब काफी ज्यादा बेहोश था। तब वह उसी मॉन्स्टर की खाल तोड़ती है और उसके अंदर हंटर को रख के और अपनी पीठ पर बांध के वहां से आगे का सफर तय करती है। आधी रास्ते के अंदर हंटर को होश आ जाता है और अब वह दोनों आगे का रास्ता साथ में पैदल चलकर करते हैं। अब काफी सफर तय करने के बाद वह बहुत चाहते हैं फॉरेस्ट एरिया के अंदर यहाँ पर उन्हें पानी भी मिलता है, साथ ही साथ उन्हें जानवर मिलते हैं। एप्सोरस यह नॉन वेजिटेरियन थे, यानी कि यह इंसानों को नहीं खाते हैं। हंटर इसी यूनिवर्स का था, इसलिए इन्हें सारे के सारे मॉन्स्टर्स के बारे में पता था। अब उनके पास में पीने के लिए पानी भी था और खाने के लिए खाना भी था। रात होते ही वहाँ पर उन लोगों को कुछ फिर से खतरा महसूस होता है। जब वह अपनी आंखें खोलते हैं तभी वह पाते हैं फ्लाइंग ड्रैगन उनके ऊपर उड़ रहा था कि ड्रैगन था। वे प्राण तनाव था व्रत लॉस व्रत उपवास के वहाँ पर आग उगलने के कारण बाकी जो एड्रेस थे यानी कि दूसरे मॉन्स्टर वह डर के मारे वहाँ से भागने लगते हैं और तभी वहाँ पर पहुँच जाते हैं। हंटर के बाकी सारे के सारे साथी सबसे पहले उन्हें वहाँ पर दिखता है एडमिरल और वह उनकी मदद करने लगता है। और जब हंटर और सोल्जर अपनी जान बचा रहे थे कि तभी वह पहुँच जाते हैं एक घड़ी के पर और तभी वहाँ पर हंटर के साथ ही पहुँच जाते हैं। हवा में झूलते हुए उसे वहाँ से बचा लेते हैं। लेकिन यह दूसरी दुनिया से आई लड़की हमें नुकसान पहुंचा सकती है, इसी कारण बोस के हाथ बांध देता है और उसे के बीच में रख देता है। वहां पर उससे मिलने के लिए हंटर भी आता है और सोल्जर बहुत गुस्से में अपने हाथ दिखाती है कि मेरे हाथ बांध रखे हैं। वहां से बाहर निकालने की तरकीब सोचती है। तभी जिसके बीच में वह थी वह जमीन पर एक दूसरी जगह निकलने का रास्ता था और वह उसका दरवाजा खोलकर जहाज के निचले हिस्से में पहुंच जाती है। इन निचला हिस्सा एक तरीके से किचन था और इस किचन she thought of both एक किला। आखिर अगर हम दूसरी दुनिया में हैं तो हमें इस बात पर हैरत नहीं करना चाहिए कि एक बेला भी साफ हो सकता है। और तभी वह बाकी लोगों के सामने पहुंच जाती है। अब एडमिरल अब सोल्जर के हाथों को खोलता है और यह बताता है कि मुझे हंटर ने बताया कि तुम एक अच्छी लड़की हो। तब सोल्जर उसकी बात सुन और समझ पा रही थी। तब एडमिरल से पूछती है कि आपको मेरी भाषा कैसे आती है। तब उसे वह हर चीज बताने लगता है कि तुम यहाँ पर तुम्हारी दुनिया से आने वाली पहली इंसान नहीं हो, यहाँ पर और भी बहुत थक चुके हैं काफी समय पहले, इसी कारण मुझे उनकी लैंग्वेजेस पता है। अब सोल्जर वहाँ भी पूछती है कि मैं आखिर कहाँ पर हूँ और मैं यहाँ पर कैसे पहुँची हूँ। तब एडमिरल से एक बुक की तरफ इशारा करता है और सारी की सारी चीज बताने लगता है वह कहता है कि यहाँ पर बहुत सालों पहले एक प्राचीन सभ्यता थी। उस प्राचीन सभ्यता के लोग काफी एडवांस टेक्नोलॉजी यूज किया करते थे। उन लोगों ने यह टेक्नोलॉजी बनाई थी कि वह अपने इसमें तुम्हारी दुनिया में भी ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन उनकी टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा एडवांस थी कि उन लोगों ने खुद को ही खत्म कर लिया। लेकिन यह रिश्ता कभी बंद नहीं हुआ। और सामने जो इसका टावर है, यह सारे लोग वहीं पर रहा करते थे। तो इसका मतलब है कि वहाँ से बाहर जाने का रास्ता सिर्फ और सिर्फ स्काई टावर है और हम लोग नहीं चाहते कि तुम्हारी दुनिया से लोग यहाँ आए और दूसरी चीज की यहाँ के मॉन्स्टर्स तुम्हारी दुनिया में चले जाएं। हमारा मिशन यही था कि हम वहाँ पर स्काई टावर पर जाकर वह रास्ता हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दे, लेकिन इसी बीच के अंदर हमारे ऊपर उन मॉन्स्टर्स ने हमला कर दिया था। यही कारण था कि हमारा पहला मोटो था कि अपने लोगों को बचाना और जहाज की मरम्मत करना, और इस बीच में हमसे हंटर भी अलग हो गया था। लेकिन अब हम यह मिशन वापस शुरू करेंगे। तुम अपने घर जा सकती हो, लेकिन तुम्हें हमारी मदद करनी होगी। अब भी सुबह हंटर और सोल्जर उस जहाज को छोड़कर आगे की तरफ का सफर तय करते हैं। अब जब उसका टावर पर स्वागत है तो वहाँ तक का रास्ता तो आसान था, लेकिन वहाँ से निकलने का रास्ता उतना ही मुश्किल था। अब वहाँ पर वही पत्थर की चौकी पहले भी हमने देखी थी, जिन पर दूसरी लैंग्वेज के अंदर साइंस लिखे हुए थे। अब वह स्काई टावर अपने ही अंदर बहुत सारी बिजली बना रहा था। वह बिजली चमकने के कारण तूफान बनता है। वहाँ पर काफी तेज बारिश भी हो रही थी और देखते ही देखते वहाँ पर ऐप लॉन्च पहुँच जाता है। एडमिरल सबको बताता है कि इससे लड़ने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है कि जब रात लॉस आग उगलता है, जस्ट उससे पहले ही वह कमजोर होता है और वह इतना कमजोर होता है कि हम उसे मार सकते हैं। आग उगलने से पहले जब आग बनाता है, इसी दौरान वह कमजोर पड़ता है और हम उसे इसी दौरान मार सकते हैं। रतलाम वहाँ पर चिपके वॉरियर्स के ऊपर हमला करता है और वहाँ पर आग उगलना शुरू कर देता है। और सभी के सभी रैथल और उसके ऊपर हमला करने वाले थे। तभी वहाँ पर एडमिरल सबसे पहले जमीन के अंदर अपनी तलवार करता है ताकि वह की एक आग का ब्लास्ट हो और अब सभी अपनी अपनी तलवारें लेकर उस रतलाम उस पर हमला करते हैं ताकि उसको पकड़ ले और उसके आंख बनाने के कारण वहाँ पर तूफान बन जाता है और यह तूफान ही दूसरी दुनिया में जाने का रास्ता था। सोल्जर वहाँ से निकलने की काफी कोशिश करती है, लेकिन रैथल और उसके ऊपर भी आग उगलता है और आपको पहाड़ी के एक ऐसे इस पर थी जहाँ से गिर के या तो वह मर सकती थी या फिर दूसरी दुनिया में पहुँच सकती थी। अब इतने बुरे हमले के बाद में वह सीधी गिरती है, लेकिन वह पहुँच जाती है। वह वापस से अपनी दुनिया में अब जब उसकी आंखें खुलती है तो वहाँ पर सर्च ऑपरेशन ऑलरेडी चल रहा था, क्योंकि वहाँ पर अल्फा और वो टीम के सारे के सारे सोल्जर्स लहसुन की जिप्सियां एक साथ ही गायब हो गई थी और उनमें से सिर्फ और सिर्फ यही लेडी सोल्जर बची थी। सभी लोग उसका फर्स्ट स्टार्ट कर देते हैं, स्ट्रेच पर डालकर वापस से आर्मी के प्लेन के अंदर ले जाते हैं। सभी उसे पूछने की कोशिश करते हैं कि आखिर बाकी के मेंबर्स कहाँ हैं, तो आपके साथ में थे वही कुछ बताने की कोशिश कर ही रही थी कि वहाँ पर रैथल ऑफिस पहुँच जाता है। होता यह है कि जब सोल्जर वहाँ से खुद रही थी तो वह दरवाजा खुला रह जाता है, इसी कारण वह व्रत लॉस भी अब इन्हीं की दुनिया में पहुंच जाता है और वह सबसे पहले इन्हीं के प्लेन पर अटैक करता है। एक एक करके वहीं के वृक्ष तोड़ देता है और आग उगलने लगता है। वहाँ पर जो दूसरी टिप्स यह थी, वह भागने की कोशिश करती है, लेकिन व्रत लॉस की आग के कारण वह कोई भी नहीं बच पाता है। सोल्जर वहाँ पर उठ खड़ी होती है क्योंकि उसे ही पता था।
कि इसे कैसे माना जा सकता है। और अब सोल्जर के पास कुछ हथियार भी आ गए थे क्योंकि वह वापस प्लेन में थी। सोल्जर उस प्लेन में से छोटे छोटे बॉम्ब लेती है जिसे अगर वहां पर फोड़ा जाए तो वह बहुत ही बुरी तरीके से ब्लास्ट करता है। तभी वह अपने हाथों पर पहने हुए वेपन से मॉन्स्टर के ऊपर वार करती है। जैसे ही वह मॉन्स्टर आग उगलने के लिए अपना मुंह खोलता है उससे पहले ही वह उसके अंदर जा चुके थे और आग उगलने से पहले वह थोड़ा हंसोर था, इसी कारण वो ब्लास्ट हो जाता है। सोल्जर को लगता है कि उसने उस मॉन्स्टर को मार दिया है, लेकिन वह गलत थी। इतनी जल्दी वह मॉन्स्टर नहीं मरने वाला था और वह वांटेड वापस खड़ा हो जाता है कि तभी वह देखती है कि वहाँ पर हंटर उसके ऊपर अटैक करने लगता है और दूसरी तरफ से हंटर तीर कमानों के साथ में उसके ऊपर लगातार एक के बाद एक खूब सारे अटैक कर देता है। इसी अटैक के कारण आखिरकार जो कि वह मॉन्स्टर गिर ही जाता है और जलने लगता है खुद ही की आंख में। तब वहाँ पर एडमिरल भी पहुँच जाता है और वह कहता है कि अब यह रास्ता पूरी तरीके से बंद नहीं हुआ है और यह बड़े बड़े मॉन्स्टर अब तुम्हारी दुनिया में आने वाले थे। और देखते ही देखते वह अपने आंखों के सामने बड़ा सा तूफान आता हुआ देखते हैं और इस तूफान के कारण वापस से एक और रथ लॉसेस दुनिया में आने वाला था। तभी वहाँ पर सोल्जर, हंटर और एडमिरल सोचते हैं कि हमें इन सब का सामना करना पड़ेगा, नहीं तो यह पूरी की पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। और वह तीनों इस दूसरे रहते ग्लास को मारने के लिए निकल पड़ते। ये कहानी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें दिखाया जाता है कि जो दूसरी दुनिया थी वहाँ के मॉन्स्टर से लड़ने के लिए जो हमने एक अबला देखा था वह इनके ऊपर अटैक कर रहा था, लेकिन साथ ही साथ एक एनोनिमस भी इन सारी चीजों को देख रहा था। अब यह आखिर कौन था कि इन्हीं की दुनिया का इंसान था या फिर हमारी दुनिया का इंसान था और अलग से पीछे खड़ा होकर क्या चीज ऑफ कर रहा था। इन सब चीजों का अंदाजा तो हमें तभी पता चलेगा जब हमारे पास वापस से कोई नई मूवी आएगी। अब तक इस मूवी का सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्ट आया है जो कि 2020 में आया था एवरग्रीन फ्यूचर। इसका कोई भी पार्ट आएगा तो मैं आप सभी लोगों के साथ में यह जरूर शेयर करूंगी। आप सभी लोगों को यह कहानी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। इस मूवी का एक्शन सभी लोगों को कैसा लगा यह मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। मेरे चैनल को आप प्लीज सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर करिएगा। अब मैं मिलती हूँ आपसे अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।